आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, अन्नामलाई, अगर हम अन्नामलाई की बात करें, कौन है ये, पहले मैं आपको इनका परिचय दे देता हूं। मैं जब बात करता हूं अपने दोस्तों से, थोड़ा पॉलिटिक्स पे जब बात होती है तो बहुत लोग तो ये कहते हैं कि ये भावी पीएम हो सकते हैं, प्रधानमंत्री मोदी के काफ़ी करीब हैं और ये आने वाले समय में पीएम कैंडिडेट भी हो सकते हैं। 2011 कैडर के आईएएस ऑफिसर हैं, सॉरी आईपीएस ऑफिसर हैं। उडुपी चिकमंगलुरु में ये इन्होंने अपनी सर्विसेज दी हुई हैं। कर्नाटक में इनको पोस्टिंग मिली। गौंडिया कम्युनिटी जो कि काफ़ी प्रेस्टिजियस कम्युनिटी, वहाँ से आते हैं ये। सैंतीस नहीं अभी अड़तीस साल के हैं, ठीक है, अड़तीस उनतालीस साल के यंगेस्ट प्रेसिडेंट बने हैं ये, ठीक है, यंगेस्ट प्रेसिडेंट ये बीजेपी के बने हैं। इंजीनियरिंग ग्रेजुएट और उसके बाद लखनऊ से आईआईएम, लखनऊ के आईआईएम से एमबीए डिग्री ली। हाईली क्वालिफाइड, एक बहुत ही ज़बरदस्त ओरेटर, इनसे काफ़ी उम्मीदें थी। AIADMK, AIADMK Dravida Munnetra, all India Dravida Munnetra Kazhagam, इन्होंने अन्नामलाई, अन्नामलाई के साथ बढ़ चढ़ के कैंपेन की। लेकिन अब दोस्तों सामने चीज़ें आ गई हैं और अभी तो एक तस्वीर सामने जो कि बहुत गलत थी कि बकरा ऐसे अन्नामलाई की तस्वीर करके उसको काटा जा रहा था, दैट्स नॉट गुड. लेकिन यहाँ पे सीधा सीधा बोल दिया है कि अगर अन्नामलाई ने कंट्रोल किया होता अपने मुंह को तो शायद आज हम जीत गए होते। तो तमिल बीजेपी यूनिट ने यही बोला है, क्योंकि लीडर यही थे, कि सबसे पहली बात तो यह है कि जो के अन्नामलाई हैं उनकी स्ट्रैटेजी एकदम बकवास रही है, मिसकैलकुलेटेड स्ट्रैटेजी, जिसकी वजह से AIADMK ने अपने बीजेपी से टाइज तोड़ लिया। अभी आपको पता ना AIADMK जो जयललिता, वो टी पार्टी फेमस 1998 के किसको नहीं पता, सुब्रमण्यम स्वामी, एवरीवन नोज। तो AIADMK ने अभी बीजेपी के साथ नहीं है और वो अन्नामलाई को जो है इसका जिम्मेदार ठहरा रहे हैं। अब देखिए क्या है ना कि आप जीतते तो कोई आपके सवाल नहीं उठाता, लेकिन हार गए तो बहुत सवाल उठेंगे। यही नियति है, यही होता ही है। एक और चीज होती है, जबलपुर डबल मर्डर केस में ऐसा मर्डर केस सबकी रूह कांप गए कि एक नाबालिग ने अपने माता पिता का मर्डर, माँ का नहीं पिता का और उसके अपने छोटे भाई 8 साल के भाई का मर्डर करवा के फ्रिज में ठूस दिया अपने प्रेमी के साथ। क्राइम अफेयर्स में वो स्टोरी मैंने कवर की है, तो वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, आप जरूर उसको देखें और सब्सक्राइब करें। तो बीजेपी स्टेट प्रेसिडेंट के अन्नामलाई यही बोला कि देखिए सबसे पहली बात तो यह है कि जो AIADMK उनको लोगों ने ही रिजेक्ट कर दिया, तो कोई अलायंस की बात ही नहीं है, है ना। लेकिन 2026 में असेंबली इलेक्शन, तमिलनाडु में इलेक्शंस होने वाले हैं, तो क्या तब तक ये रहेंगे? अन्नामलाई ने भी रिस्पॉन्स दिया है, हम बात करेंगे। पहले तमिलनाडु की बात कर लेते हैं। देखिए तमिलनाडु में 39 सीटें हैं लोकसभा की, ठीक है। कांग्रेस की बात करें, डीएमके लेड अलायंस की बात करें तो उन्होंने उनतालीस पे उनतालीस पे चुनाव लड़ा, ठीक है। AIADMK बीजेपी ने भी।
अब बात यह है कि 22 सीटें मिली हैं डीएमके को, राइट, बीजेपी को एक भी नहीं सीटें मिली, जीरो। कांग्रेस को हेलो हेलो, I guess अब आवाज आ रही होगी। तो एक तरीके से बहुत ही खराब परफॉर्मेंस रहा है यहां पे बीजेपी का और AIADMK दोनों का ही। तो दोनों ही एक दूसरे पे गुस्सा रहे हैं कि तुम्हारी वजह से हुआ, तुम्हारी वजह से हुआ। तो अभी अगर नागपट्टनम की बात करें तो आप ये समझिए कि जहां उनतालीस सीटों पे लड़ रहे थे, लेकिन मतलब तेईस कंस्टिट्यूएंसीज पे जहां पे ये चुनाव लड़ रहे थे, ग्यारह पे तो जमानत जब्त हो गई है। पीएमके, टीएमसी, एएमएमके ने भी अपनी सिक्योरिटी डिपॉजिट दस सीटों पे जब्त की, यानी कि जमानत जब्त हो गई। इतनी बुरी तरीके से हारे हैं, लोगों ने रिजेक्ट कर दिया है। तो आरबी उदय कुमार जो कि फॉर्मर AIADMK लीडर है, उन्होंने बोला कि अन्नामलाई की वजह से हुआ है। अगर अन्नामलाई ने अपने मुंह को कंट्रोल की होती, उस पर लगाम लगाया होता, तो आज रिजल्ट जो है वो अलग ही होते। सिर्फ एक ही लीडर इसकी जो इतनी खतरनाक, इतनी एम्बैरेसिंग हार हुई है, सिर्फ एक ही लीडर इसका जिम्मेदार है। इनएक्सपीरियंस है, पॉलिटिक्स में कुछ एक्सपीरियंस है नहीं है, ठीक है ना। अगर इन्होंने अप, अपने प्रीडेसेसर से, पूर्वजों से कुछ सीखा होता और अपनी जीभ पे लगाम लगाई होती तो शायद चीजें आज कुछ और होती। इनकी वजह से आज बीजेपी जो है वो मेजॉरिटी में नहीं आ पाई है और ये आगे भी होगा, ठीक है। अब आपको पता है कि अन्नामलाई, आरोप लगाया कि अन्नामलाई की वजह से ही बीजेपी और AIADMK अलग हो गए। बता रहे हैं कि इन्होंने हम पे अटैक किया जब हम अपोजिशन पे थे, इन्होंने हमको डिफेम किया, इनको यही नहीं पता चला कि इनके दोस्त कौन है और दुश्मन कौन है। एसपी वेलुमनी एक और AIADMK और you know बहुत बड़ा नाम है इनका, मिनिस्टर भी रहे हैं, उन्होंने बोला कि देखिए अगर AIADMK और बीजेपी साथ में लड़ती ना, वोट बढ़ गए यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे प्रॉब्लम होगी कि अब बीजेपी AIADMK, Annamalai AIADMK को गरिया रहे हैं तो क्या होगा, लोग क्या सोचेंगे, अरे भाई दोनों में एक ही नहीं है। तो अगर दोनों साथ में लड़ते तो तीस से पैंतीस सीटें आसा, आसानी से आती, मतलब आप समझ रहे हो, इतनी तो नहीं आती वैसे, उनतालीस सीटों में से तीस से पैंतीस सीटें आती। देखिए बीजेपी तो वैसे भी साउथ इंडिया में बहुत अच्छा परफॉर्म नहीं करती है, आंध्रा को छोड़ दें, कर्नाटक भी ठीक है, लेकिन केरल और तमिलनाडु में बीजेपी का परफॉर्मेंस खराब ही रहता है। अब वहां पे अगर दो तीन सीटें भी आ जाए बीजेपी के लिए तो बहुत बड़ी बात है, लेकिन हाँ वहां पे वोट शेयर बढ़ा है, ये बीजेपी के लिए अच्छी बात है, बट सीटें नहीं जीत पाए, तो तीस से पैंतीस सीटें जो हैं वो आसानी से आती। तो इसीलिए अन्नामलाई को इस्तीफा दे देना चाहिए, ऐसा तो उन्होंने नहीं बोला है। अब बता रहे हैं कि जब सुंदरराजन थे और एल मुरुगन थे, जब वो पार्टी को लीड कर रहे थे तो हमारे टाइज बहुत स्ट्रांग थे बीजेपी से, लेकिन जैसे ही अन्नामलाई आए, उनकी स्पीचेस की वजह से उन्होंने बहुत खराब बोला हमारे सी एन अन्नादुराई के बारे में, जय जयललिता के बारे में। ये हमारे भाई, इन्होंने तमिलनाडु को बनाया, जयललिता जब तक थी तब तक कौन ही डीएमके को हाथ लगा सकता था, ठीक है।
AIADMK के जो फाउंडर एमजी रामचंद्रन, एमजीआर जो कि फिल्म प्रोड्यूसर एक्टर रहे, उनके खिलाफ बहुत खराब खराब बोला। तो इसीलिए हमने इनसे, अब इतना हमारे लिए खराब बोलोगे तो थोड़ी ना हम तुम्हारे साथ रहेंगे, हमने तुमसे नाता तोड़ा। और मीनवाइल यहां पे जो बीजेपी के सीपी राधाकृष्णन ने उनको वोट्स मिले ज्यादा अन्नामलाई से, आप समझ सकते हो। तो अन्नामलाई भी तो हारे हैं, ऐसा तो है नहीं कि अन्नामलाई जीत गए। बीजेपी कैंडिडेट थे कोयम्बटूर लोकसभा से, ठीक है, जहां से ये आते हैं, डीएमके से राजकुमार से एक लाख अट्ठारह हजार वोटों से हारे हैं ये, ठीक है। साथ ही साथ ये भी बोला कि जो AIADMK लीडर्स हैं, अच्छा ये अन्नामलाई ने रिस्पॉन्ड किया है कि जो AIADMK लीडर्स हैं उन्होंने उन 2019 में भी सीटें हारी थी, ठीक है ना, और अभी 2024 में जब अलग हुए हैं तो भी वो सीटें हारे हैं। ऐसा तो है नहीं कि उन्होंने अकेले बहुत बड़ा बड़ी चीज उखाड़ ली। तो ये दिखाता है कि एक तरीके से वेलुमणि और AIADMK जनरल सेक्रेटरी एदुपति के पलानीस्वामी के बीच में कुछ ना कुछ गड़बड़ है। यही AIADMK कह रही थी उस समय, ठीक है, कि अच्छे रिजल्ट होते अगर हम NDA alliance के साथ होते। और पहले क्या कह रही थी कि बीजेपी एक नोटा पार्टी है, कि बीजेपी को कोई वोट नहीं करेगा, मतलब बीजेपी के अलावा हर किसी को वोट यहां पे मिलेंगे। उन्होंने हमको बहुत खराब तरीके से ट्रीट किया, तभी हम अलग गए, ठीक है। उन्होंने बोला कि हम चुप रहे 5 सीटों पे 2019 पे। उन्होंने हमको यहां पे जो कैंपेन कर रहे थे उन्होंने हमको रोका कि बीजेपी जो है वो कैंपेन नहीं कर सकती है, और अब ये बोल रहे हैं कि अगर हम साथ में होते तो अच्छे रिजल्ट आ जाते। तो ये कहाँ की हिपोक्रेसी है, ये अन्नामलाई का कहना है। मैंने क्या बताया कि जब आप जीतोगे तो सर पे ताज, और हारोगे तो भी सर पे ताज होगा, बस वो कांटों का ताज होगा। तो सवालों के घेरों में आओगे। अब जाहिर सी बात है अगर हारे हैं तो कुछ ना कुछ तो गलत रहा ही होगा, लेकिन जो भी है आपके सामने है। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.